सत्या जी स्वागत है आपका अगर नमस्कार में जी नमस्कार मैं थे दोस्वाल है एक अपने लिए पुछना है डाक्टर साथ से जी जी एक मेरी मम्मी ने लिए उनकी उम्र है जक्तन साल है उसी दमागाया था आप नम को जितूं खाने का थो दाउसको शांस की प्रोलम वीजने के बहुत हम सूच नारते हैं और बजन काम नहीं हुआ भी था कोई ठीक हैं बहुत बहुत जादे हैं यह उनको नो गवराट बहुत होती है दरवज्जा भी बंदर निगान दिटे जिए बंदर सोना होता है राज के समी अच्छा सांस के रोग में कुछ आराम हुआ था? दरवज्जा चालते हैं सांस तो बहुत जादे था था थोड़ा काम हो रहा या बेट बहुत जादे है उसका प्रीक्ट में गम हो रहा जी एक अपने लिए है जो मेरा बाया मतरां राइट साइड का कंदा है ना तोड़ा बाजू मेरी पिछे से नहीं मुट दिया थे ना पूरी अपरोट दिया थे एक्ट्रागर आया था उसमें आया के ओ जड़ी है जड़ी है नो जाम होगी आपके कंदे कि अनना मेडिसान तो दिया था अब डॉक्टर ने बोला के कंदे में एक्ट्रागाना बड़ेगा है तो जो में लगाना नहीं चाहती एक जड़ा बीपी भी होता है और होडी क्लेस्ट्राली प्रोलम भी है दोविते इंच्ट्टर मेरी ठीके माम अच्छा देखिए एक आता है गौंसिया काला गौंसिया असली ले ले और आधा आधा गिराम दिन में एक बार ही ले ले चाहे तो यह दो बार भी ले सकते खाने के बाद पानी से ले तो आपको वीकंदे की तकलीव भी जाती रहनी चाहिए और मुझे लगता है कि आप बगर इंजेक्शन के भी आपको फाइदा हो सकता है यह कॉलिस्टॉल और मुटापा का दिश्मन तो यही है नमक जेतून और खाने का सोड़ा अब हमें यह ते करना है हमें कितनी बार लेना है और कितना लेना है एक एक चुटकी अक्सर फाइदा करता है दो बार लेने में पाने मिला कर तो इससे कॉलिस्टॉल भी संतुलित होता है और प्रेट पेशर भी तो आप यह नुसका ले दो बार ले और पिता जी को यह नुसका तीन बार देना शुरू कर दे सास में उनको फाइदा शुरू हो गया है तो सास में फाइदा होना चाहिए पहले कॉलिस्टॉल निकलेगा हार्ट ब्लॉकिज कही होगा तो वो खुलेगा अगर वो फाइदा शुरू हो गया समझे लिजे आपके बहुत फाइदा शुरू हो गया वजन अगर कम नहीं होता है तो इसके साथ यह दो तीन चुटकी जीरे का पाउडर बना लें और दो तीन चुटकी वो खाके तब यह लिया करें तो और जाइदा यह फाइदा कर सकता है नेक्स्ट कॉलर है हमारे साथ स्वागत है आपका हलो हलो मैं जी आपका नाम क्या है मैं बीहार से बोल रही हूं नीतु चिंग जी नीतु जी बताए सवाल करें मैं मेरी द्योशी की गाठे है आपकी सार के मैं नुक्सा ले रही हूं तो मैं चार महिना सुन से नुक्सा दे रही हूं सार का फिलोबेरा और एक चुटकी हरजी एक चुटकी चैशुन का नमक और एक चुटकी खाने उले सोड़ा अताक धबे के लिए मैं चिरगोंजा का चिरगोंजा का गोंद भी दे रही हूँ एक चुटकी तो मैं बीच में एफ केर आपके हां से मंगाई थी तो जानना चाहते हूं कि एफ केर अब खतम हो गया है मैं जानना चाहते हूं कि एफ केर मंगा के कि कलोंजी के सिर्का दूप ऐसे लो बेरा का सिर्का मैं दे रही हूं एफ केर? एफ? एफ पॉर फिश एफ केर S-केर S-केर में या एफ केर? एफ केर में आपके कंपनी से तो वहां के डॉक्तर दे भेज़ेते हैं ठीक है और मतुद थोड़ा मतुद बड़ा जिसा ही हो गया है वही जाना चाहती हूं कि ऐसा क्यूं हुआ और अब दूद का क्या में खीर दे सकती हूं बची क्योंकि सब्सक्राइब ना करते हैं दूद है और घीर अभी का बना यह जाना चाहती है एसकेर बता रही है हकीम साब अच्छा देखिए गाठों के लिए यह चर्बी को कम करने के लिए एफ केर है एफ और फिश तो वो एफ केर है एफ और और क्या कहेंगे फ्लैग तो वो लेना चाहिए दो टाइम यह चर्बी को गाठों को चर्बी की गाठों को कॉलिस्टॉल को कम करता है तो कुछ साफ नहीं हो पा रहा कि आपने कौन सा निसका लिया है और यह बहुत जल्दी फाइदे की उमीद न रखें यह कुछ वक्त लग सकता है इसमें और कुछ भी फाइदा नजर आए तो आप इसे लगात करते चले जाए हकीम सब दाग धबो के लिए यह चिलगौज़ा बता रही है हाँ कुछ निशान अगर उनके है जिसम पर कुछ दाने हैं उनके दाग है निशान है उनको सुखाने के लिए जखम है तो चिलगौज़ा लिया जा सकता है तो नीतु जी एक पर आपसे मैं फिश हकीम साहब ने बता दिया है एफ और फीमेल एफ और फ्लैग आप देखिएगा कि एफ केर है या एस केर है मैं देखिए दवायू की पहचान होनी बहुत जरूरी है दवायू की पहचान नहीं होगी तो अच्छे से ट्रेटमेंट आप फॉलो नहीं कर पाएंगी तो जो बात हकीम साहब ने भी आपको बताई है उस बात पर गौर कीजेगा और हम यहां से दुआ करेंगे कि आपकी बेटी बहुत अच्छी बहुत बहुत बहतर जल्दी से जल्दी हो जाए अगली कॉलर है कनौ जिसे रीना जी स्वागत है आपका नमस्ते मैं जी नमशकर मैं जी स्वागत आपका जैहिना मेरे को पहले से बहुत आरहम था मतलब दर भाई नहीं एक्दम से खतम हो गया था और जैसे अभी डॉक्साब से बात हुई थी तो उन्होंने मुझे क्या कहते हैं सिर्का जो जैतून का सिर्का है वो बताया था तो वो ले सकते हैं कि नहीं लेकिन वो तोड़े ठंडा सा र किसी किसी को नहीं चलता जिन लोगों खटी चीज़ें नहीं चलती उनको जैतून का सिर्का भी नहीं लेना चाहिए अगर आप पुट ये नीवू और याम का अचार ये सब आप का लेते हैं कोई नुखसान नहीं होता नजला नहीं होता कहां से नहीं होती तो आप जैतून जब दवा खाते हैं और फाइदा हो जाता है तो हम यह तो कुछ बत-परीजी कर लेते हैं जिसे मैं अक्सर कहता हूं जाड़ों पहुचा ना करें तो जब ठीक होते हैं तो हम काड़ डालते हैं तो ऐसा ना करें और वेस्टन टॉयलेट इस्तेमाल करें अभी और आप एक इसका डबा लेके और इस्तेमाल करें भगवान से खूब मदद मांगें मैं भी आपके लिए प्रात्ना करूँगा कि आपको पूरी तरह पाइदा हो जाए जी चटीसगर से हैं सरोज जी स्वागत है आपका जी नमस्कार मैम जी नमस्कार मैम जी चीहिं सरोज जी आपका बहुत-बहुत स्वागत शर आपके हांसे मेरा दो मामा होगे अखालागन खादी हूँ शर कंदे में कमर में तो मेरा काशी अराम है इसल्ट बेग इस दिस कोपी जिन्टे में रखीदा हापके अभूजे में नहीं जोहत कखली गया जिर असमानी दिनी उखादी हूँ तो पर्फो में डाक्तर के अगई थिना तो एक तरह हुआ तो बोले की मस्क चड़ गया अरुजे को और दावाब अगेरा दिये हैं तो इसको खाली नुकाद लेकिन क्या बोलते हैं ऐसा होता है जाए तालागन ने खादीना को चड़ गया पहता है जाए और मेरे को किता दिन करना पड़े जाए जालागन तो और और बता है ठीक है ठीक है जी भगवान आपको सदा सुखी रखे बहुत प्यारी हैं आप और महनती भी है कुछ दिन महनत मत करें खास तो पर जालू पहुचा रोग दें बहुत महनत लगती है मुझे तो कभी तो भाती तूट जाता है आपको आदत है लेकिन आपकी बीमारी ऐसी है जिसमें उसके लिए मैंने मना किया है तो ना करें और वेस्टन टॉयलेट यूज करना ये दो मेरी आप से निवेदन हैं दो प्रातना हैं और फाइदा शुरू हो गया आपको और पंदरा दिन में फ आना पड़ सकता है और जब कुछ भी बीमारी हो तो पूछने की ज़रूत नहीं है डॉक्टर की दवा ले सकते हैं बुखार आ जाए कुछ भी हो जाए कोई भी बीमारी हो जाए उसकी दवा लेते रहें डॉक्टर से वक्ती तोर पर ले लें ये आपको मुस्तकिल फाइद खाए भगवान से मदद मागना जरूरी है आपको फाइदा होना मुम्किन है कुलाब सावन्त जी स्वागत है आपका है नमस्कार जी नमस्कार सर महराश्य बोल रहे सातारा मेरे तीन सवाल है पूछिए एक छोटा लड़का है मेरा लड़की का हां तो उसका उमर दो साल औ बात ने कर रहे है वो बॉल नी पाता ओए छीक हां बाती ने कर रहे है लुए दूसरा सवाल अब पर कुछ बोलेगा न उसको तो कुछ ख्लम ने देता है वह उल यह की ठीक है दूसरा सवाल इंग सा ने हां ने को थोड़ा बीक पी का और तुम्हारा ये डाइपिटीज का प्रॉब्लम है ठीक है तो उनके लिए क्या लेना पड़ेगा ठीक है तीसरा सावाल है कि मेरे बे ने बागतर साल की तो उसको चलते पर मैंसा हपता है दम दम लगता है उसको जो दीए जो बच्चा चोटा बच्चा है उसके लिए अच्छे किसम का बादाम का तेल आप तो बॉम्बे में नहीं हैं सतारा में रहते हैं काफी दूर है सतारा बॉम्बे में बादाम का तेल आपकी नजर के सामने निकाल के देते हैं पाइदुनी पर बॉम्बे में पायदुनी एक ऐसी जगह है जहां पर दवाओं की कच्छी दवाओं की मारकिट है पायदुनी और आपके आसपास कोई निकाल की देता हो आपकी नजर के सामने बदाम का तेल तो वो निकल वाल है और दूद वो बच्चा पीता होगा यकीन उसके दूद में एक चमच बदाम का तेल मिलाकर उसे दूद पिलाएकर ये खूब मीठा करके और इंतजार करिए उसके बड़े होने का ये धीरे धीरे उसके आवास को उसके दिमाग को तेज करेगा और थोड़ा बक्त लगेगा लेकिन बच्चे को फाइदा होना मुमकिन है और सवाल 65 साल के हैं बीपी और बीपी के लिए एक बहुत अच्छा नुसका है वो ये है कि नमक जैतून एक विशेश किसम का नमक है जो साद में अमकीन नहीं होता ये असली खरीदना बड़ा मुश्किल है लेकिन मिल जाए तो बहुत अच्छा है नमक जैतून एक चुटकी ले और एक चुटकी खाने का सोडा जो आपके किचन में सोडा होता है न वो एक चुटकी पानी मिलाएं और दिन में दो बार खाने से पहले या बाद में पिला दिया करें इससे बीपी कॉलिस्टॉल वगेरा में बहुत फाइदा होता है आपकी जो 72 साल की बहन है उनको भी ये दीजे और उनका सांस कॉलिस्टॉल यानी चर्बी हमारी दिल की रगों में जम जाती है जिसकी वज़े से ऐसा मरीज जब पैदल चलता है तो सांस फूलता है ये उसकी निशानी है और डाइबडीज की दवा तो आप जरूर खाते होंगे और वो दवा खाते रहे और एक युनानी यानी आईरव प्रेदिक दवा भी है जिसे गौन्द जामुन जामुन का गौन्द एक एक चुटकी अगर दो तीन बार लिया जाए एक एक चुटकी तो डाइबडीज काफी कंट्रॉल रह सकती है जे